Hello my dear friends, नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आपके आज? आज मैं अपने फेवरेट बेंच पे यहाँ आ गई हूँ पार्क में, क्योंकि आज थोड़ी सी ठंड हो गई है और देखिए स्वेटर भी पहनना पड़ा क्योंकि आ, शायद रात को बारिश हुई है काफ़ी लेट, जिसकी वजह से घास वगैरह सब जगह पे गीला है। यहाँ पानी खड़ा नहीं होता है क्योंकि ज़मीन जो है वो बहुत ज़्यादा पानी खींच लेती है। ड्राई नहीं होता लेकिन उसमें घास में, मिट्टी में सब पानी चला जाता है। तो ऐसा नहीं, कभी भी नहीं होता कि पानी बहुत खड़ा हुआ है जैसे अपने मुल्कों में देखने को मिलता है, वो चीज़ नहीं होती है यहाँ पे। तो ठंड लग रही थी और धूप नहीं निकली थी, तो मैंने सोचा यहीं आके बैठ के आराम से यहाँ पे ही हम लोग बनाते हैं व्लॉग को। और कुछ एक इक्का दुक्का लोग आ रहे हैं और बर्ड्स जो हैं वो भी जो डक्स होती हैं, स्वान्स होती हैं, वो मैं देख रही हूँ उनकी तरफ कि वो भी पानी में कम जा रही हैं, वो बाहर बैठी हुई हैं, तो शायद उनको भी पानी बहुत ठंडा लग रहा है। और जी आज हमारी सितारा जी कितनी प्यारी लग रही थी अपने बाल कटवा के, मेरे जैसे छोटे कटवा लिए हैं उन्होंने बाल, बहुत अच्छा लगा। और साजिद वो देखें कितने खुश हो रहे थे, कहते बहुत अच्छी लग रही हो। और सितारा बार बार उनसे पूछ रही थी कि कैसी लग रही हूँ, कैसी लग रही हूँ, बहुत अच्छी लग रही थी। और मुझे खुशी हुई कि उन्होंने ऐसे वाले छोटे वाले बाल कटवा लिए हैं, एटलीस्ट मेरे जैसा कोई तो है ना जिसने इतने छोटे बाल रखे हुए हैं। और बढ़ जाते हैं बाल, अभी यंग हैं वो, यंग एज में तो और भी बाल ज़्यादा बढ़ जाते हैं ना। तो बहुत दोनों अच्छे लग रहे हैं और कहीं घूमने गए हैं बाहर। इतना अच्छा लग रहा है सोच के कि कहाँ देखो ये लोग इतना इनको बेचारों को परेशान किया हुआ था, इनके बच्चे परेशान, ये लोग खुद इतने परेशान, लेकिन शुक्र है, शुक्र है उस ऊपर वाले का, उसे जिस भी नाम से पुकारें हम, भगवान, वाहिगुरु, अल्लाह ताला, कि उनके करम से आज इनकी फैमिली में फिर से खुशियाँ, और जो लोग इनको दुखी कर रहे थे वो भी अब चुप करके बैठेंगे या नहीं बैठेंगे, लेकिन नहीं बैठेंगे तो हमारे पास है उनके लिए भी jawab, उनको <laughs> चुप करवा देंगे। अभी तो इसी के लिए खुशी है हमें कि सितारा कम अज़ कम अपने हस्बैंड के साथ, अपनी बेटियों के साथ वो बाहर कहीं घूमने गई हैं और पता चल जाएगा कल तक कि कहाँ गई हैं घूमने। अंदाज़ा सबका यही है कि दुबई गई हैं, लेकिन हो सकता है कि और कोई कंट्रीज़ भी जहाँ पे वीज़ा की इतनी दिक्कत नहीं होती है, तो हो सकता है वो कोई ऐसी कंट्री में भी गई हों। तो उन दोनों को देख के ना एक पुराना सा गाना याद आ रहा था जब सितारा और साजिद कार में बैठे हुए थे। तो क्या आप सोच सकते हैं कैसा गाना हो सकता है?
गाना जो मेरे ख्याल में आया था वो था, तुम्हें पाके हमने जहाँ पा लिया है, तुम्हें पाके हमने जहाँ पा लिया है, ज़मीं तो ज़मीं आसमां पा लिया है, तुम्हें पाके हमने। और वाकई जी, जब दो प्यार करने वाले, दो एक दूसरे को चाहने वाले और एक दूसरे का ख्याल करने वाले जब पास हों, तो उसमें तो यही लगता है कि पूरी दुनिया आपको मिल गई, सारा कुछ आपको मिल गया, इसके बाद और कुछ नहीं चाहिए। तो बहुत अच्छी बात है। We wish her and Sajid ji और बच्चों को, सबको जो भी जा रहे हैं इस ट्रिप पे, सबको सेफ जर्नी, सब अच्छे से जाएं, एंजॉय करें, फ्रेश होके आएँ। लेकिन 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 बाकी पार्टी का क्या होगा? <laughs> अभी भी स्टोरियां बनाने में लगे हुए हैं लोग, उठा उठा के सलमा की पुरानी वाली लाइव पे जो आई थी वो वाली लगाते जा रहे हैं कि देखो जी उसने कैसे कहा कि मेरे हस्बैंड वहाँ गए थे, उन्होंने मेरी मेरी आईडी जो है उनके फ़ोन पे वो दिखाई थी, और पहले कहा ये लोग वहीं होटल में मिलते रहे, वो ही सब पुराना ड्रामा, वो ही सब कुछ। क्या फ़ायदा है, वो आप लोग पहले बोल चुके हो और किसी ने आपका यकीन नहीं किया, तो अब दोबारा दोबारा रिपीट करने का क्या मतलब है? लेकिन ये है ना, ये मानने वाले नहीं हैं। अभी हमें और थोड़ा सा अलर्ट रहना पड़ेगा, क्योंकि ये लोग ऐसी ऐसी बातों से ज़रा ज़रा सा इनको प्यार से समझाने से ये लोग समझने वाले नहीं हैं। तो I hope I hope really कि अब सलमा देख ले कि सितारा को वो तोड़ नहीं सकती है, जितना मर्जी कोशिश कर ले वो सितारा को नहीं तोड़ सकती है। क्योंकि जैसे कल सितारा ने कहा अपने व्लॉग में, हमें गिराएंगे हम फिर उठेंगे, फिर गिराएंगे हम फिर उठेंगे। तो गिरा लो, कितनी बार गिराओगे? और अगर बहुत ज़्यादा ही गिरा गिरा के गिरा गिरा के उसके बाद अगर सितारा को किसी की मदद होगी तो हम उसके सपोर्टर्स, हम उसके साथ खड़े हैं। और जो जर्नलिस्ट जी कहती हैं ना कि ये ऐसे लोग हैं जो पढ़े लिखे नहीं हैं, जो सिर्फ इमोशनल हैं और इमोशनल होकर ये लोग उसके साथ हैं, वो ज़रा सा आके रोती है तो वो लोग इसके पीछे पीछे चल पड़ते हैं। नहीं समीरा जी, आप गलत कह रही हैं। इमोशनल लोग वो होते हैं, हाँ हम इमोशनल हैं, लेकिन इमोशनल लोग जो होते हैं ना, वो दिल के साफ, दिल के अच्छे और केयर करने वाले होते हैं।
सलमा के सपोर्टर्स जैसे नहीं कि पहले कहाँ थे वो लोग। उन्होंने देखा कि सितारा सबको पता नहीं मानेगी नहीं मानेगी, लेकिन हमारा कहाँ से नाम हो सकता है, कहाँ से हमें ज़्यादा व्यूज़ मिल सकते हैं। वो सब हैं जो आप सोच रहे हो कि हम सितारा के सपोर्टर्स हैं, वो एक्चुअली में सलमा के सपोर्टर्स वो वाले हैं जो लोग फटाफट व्यूज़ बनाने के लिए सलमा की ओर भागे। ये वो लोग थे और कुछ नहीं था। आप अपनी आंखें खोलिए और देखिए कि कौन लोग हैं वो जो झूठी झूठी उठ के खबरें फैला के और सामने आके गलत बातें बोल रहे हैं। और अब जब सलमा ने देखा होगा कि सितारा पे तो कोई असर ही नहीं हुआ, वो तो अपने सूटकेसेस पैक करके अपनी फैमिली के साथ खूब तैयार होके अपने बाल सेट करवा के चल पड़ी है। तो सलमा रो रो के बेचारी क्या कह रही है, सुनिए ज़रा। ओ दूर के मुसाफिर हमको भी साथ ले ले रे, हमको भी साथ ले ले, हम रह गए अकेले। सलमा जी, अभी तो शुक्र करिए कि अलबेग में आप अकेली नहीं थी, आपके मियाँ आपके साथ थे, आपके बच्चे आपके साथ थे, आप इकट्ठी डिनर खा रही थी और भाग गई वहाँ से। अब क्या फ़ायदा है सितारा को कहने का कि हमको भी साथ ले ले। सितारा ने बहुत घुमा दिया आप लोगों को, बहुत से उसने फार्म हाउसेज रेंट करवा करवा के इतने महंगे महंगे। जब अगर आपने वो सब पहले किया होता सलमा जी, अगर आप ऐसी अच्छी लाइफ बिता रही थी तो आपकी पहले से भी कोई तस्वीरें होती, आपने वो भी दिखाया होता। लेकिन ये हुआ सब कुछ आपने जो एंजॉय किया वो सितारा की वजह से हुआ। अब तो बैठ के यही गाइए कि हम रह गए अकेले, अब अकेले ही रहना पड़ेगा आपको। लेकिन कोई बात नहीं, सितारा के साजिद को सब घोंचू घोंचू करते हैं ना, अभी आपका घोंचू आपके साथ है। तो आप भी आ, मेरी तो यही है अल्लाह ताला से दुआ कि आपको आपका बेटा मिले और आपके घर में खुशियाँ आएँ और आप लोग भी इंजॉय करो। हम आपका बुरा नहीं चाहते, हमें नहीं है कि हमने कोई दुश्मनियाँ निकालनी है। आपने दुश्मनी निकाली सितारा से, हम दुश्मनियाँ नहीं निकालते हैं। और मैं तो विश करूँगी कि आपकी तीन बेटियाँ हैं, एक बेटा है, तो अल्लाह आपको बेटा नवाजे, बेटे से नवाजे और आपके घर में फिर से खुशियाँ आएँ। यही मेरे तरफ से तो एटलीस्ट यही दुआ है। बाकी कोई क्या कहे वो उनकी मर्ज़ी है, लेकिन इतना बता दूं जो सितारा को सपोर्ट करते हैं वो दिल के इतने अच्छे हैं कि वो कभी भी किसी के लिए बददुआ नहीं निकालते हैं अपने मुंह से।
आपने देखा होगा आपकी और वाले लोग इतना इतना गंद बोल के जाते हैं, लेकिन सितारा के सपोर्टर्स ने कभी आपके लिए गंद नहीं बोला है, सिर्फ ये कहा है कि आप झूठ बोल रही हैं, झूठ बोल रही हैं। तो सलमा जी प्लीज़ अपने सपोर्टर्स को कुछ समझाइए और ख़ुद भी समझिए। ये वक्त आपका ऐसे स्ट्रेस वाले टाइम से जाने का नहीं है। मैं बार बार अपने हर व्लॉग में कहती हूँ कि ख़ुद को अब आप भी संभालिए, जैसे सितारा ने संभाला है आप भी खुद को संभालिए। माना सलमा जी आपके भी बहुत सपने थे, आपने सोचा था मैं भी सितारा की तरह काफ़ी कमा लूँ और मैं उससे ज़्यादा मेरे भी सब्सक्राइबर हो जाएं और मैं भी उतना कमा पाऊँ। लेकिन देखिए ये तो सबका अपनी अपनी किस्मत का होता है ना। सितारा ने पहले कितने दुख देखे। आप जब आ, कितने सालों से सऊदीया में रहती हैं, आपका तो वहाँ पे अच्छे से गुजारा चल रहा था और आप ही की ज़ुबानी था कि आप सितारा को भी पैसे भेजा करती थी, जब जब कभी भेज सकती थी आप भेजा करती थी। तो अब आप खुश होइए ना, आप उसका मुकाबला आप क्यों करना चाहती हैं? अगर अभी भी आप उसके लिए वैसे ही प्यार दिल में रखें, वैसे ही उसके लिए दुआ करें जैसा पहले करती थी, तो अल्लाह ने उसको नवाजा है तो उसके लिए खुश होइए ना। ऐसे खामखा जलने से क्या होगा? जलने से तो फिर सपने उल्टा टूट जाते हैं और टूटे हुए सपनों को लेके बिखरी हुई चीज़ों को आप कब तक संवारती रहेंगी? तो सलमा ये अच्छी बात नहीं है। अपने आप को अभी भी काबू कर लीजिए, अभी भी ये झूठ की कहानियाँ बंद करिए कि आ, मैं फ्रेंड के घर बैठी हूँ, मेरे मियाँ नहीं है और मैं ये कर रही हूँ वो कर रही हूँ, कोर्ट में कराची में केस हो रहा है, वहाँ कुछ नहीं हो रहा है, कुछ नहीं हो रहा है। आप जानती हो, हम जानते हैं कि ऐसा कुछ नहीं हो रहा है। बाद में आप ही को ज़्यादा दुख होगा जब कुछ नहीं होगा, जब सब मामला ख़त्म हो जाएगा, आपको ही सबसे ज़्यादा दुख होगा। सितारा ने तो खुद को संभाल लिया, अब आपकी बारी है। आप ये गिव अप करें, वरना अब मुझे आपके लिए एक और गाना गाना पड़ेगा और वो गाना बिल्कुल इस पे सही बैठता है कि जब इंसान का सब कुछ लुट जाता है ना, ज़बरदस्ती ज़िद में आके, तो उस वक्त इंसान क्या कहता है। अब हो सकता है मुझे ये लाइनें पढ़ के बतानी <laughs> पड़ेंगी क्योंकि बहुत टाइम हो गया मैंने ये गाना कभी गाया नहीं है और बहुत टाइम हो गया सुना भी नहीं, लेकिन याद था मुझे। तो सलमा जी ये खास करके आपके लिए।
सपने झड़े फूल से, मीत चुभे शूल से, लुट गए श्रृंगार सभी बाग के बुबुल से, और हम खड़े खड़े बाहर देखते रहे, कारवां गुजर गया गुबार देखते रहे, कारवां गुजर गया गुबार देखते रहे। यही होगा सब, ये वक्त तो निकल जाएगा, आपके हाथ कुछ नहीं आएगा। जैसे वहाँ रास्ते में खड़े हुए कोई एक कारवां गुजर रहा होता है, फिल्मों में बहुत बार देखा होगा, ऐसे राजस्थान जैसी जो बिल्कुल आ, पथरीली सी मिट्टी वाली ज़मीन वो सब होता है, वहाँ से वो बैलगाड़ियाँ जा रही हैं और वो जब लोग पैदल पीछे पीछे चल के जा रहे होते हैं तो पीछे कितनी धूल उड़ती है ना, तो ये वो ही होगा। सपने झड़े फूल से, मीत चुभे शूल से, लुट गए श्रृंगार सभी बाग के बबूल से, और हम खड़े खड़े वक्त, सॉरी लाइन भूल गई ना, देखा गाया नहीं है इतने टाइम से तो क्या करूं। और हम खड़े खड़े बाहर देखते रहे, कारवां गुजर गया गुबार देखते रहे, कारवां गुजर गया बाहर देखते रहे। लेकिन वक्त है, संभल सकते हैं, अभी भी बहुत टाइम है संभलने का। चाहो तो बेशक बोलो ना बोलो, लेकिन अपने घर को तो संभालो, अपने हस्बैंड को तो संभालो, वरना वो भी सब हाथ से फिसल जाएगा, क्या फ़ायदा है फिर उसका। लेकिन एटलीस्ट हमने जिसका साथ दिया वो आज खुश है, वो आज फिर से एंजॉय करने गए हैं। इस बात का हमें बहुत ही ज़्यादा दिल से सुकून है, दिल से खुशी है और इंतज़ार है उनकी तस्वीरों का कि जहाँ जहाँ वो जाएंगे वो कैसी कैसी तस्वीरें खिंचाएंगे और कहाँ कहाँ घूमेंगे, क्या क्या शॉपिंग होगी। बहुत इंतज़ार है सितारा के पहुँचने का और सितारा के कल के व्लॉग का। और सितारा हो सके तो आप भी कभी गाना गा दो, बहुत अच्छा लगेगा आप भी जब आके अपने चैनल पे अपने व्लॉग में एक अच्छा सा प्यारा सा गाना अगर आप गाएंगी। पता कौन सा गाना आप सितारा? बहुत प्यारा सा गाना है, साजिद के साथ मिलके आप ये गाना ज़रूर गाना। Jeet Hi Lenge Baazi Ham Tum, Jeet Hi Lenge Baazi Ham Tum, खेल अधूरा छूटे ना, प्यार का बंधन जन्म का बंधन, जन्म का बंधन टूटे ना, प्यार का बंधन टूटे ना। और अल्लाह ताला से हमारी यही दुआ है, हमारे भगवान हमारे वाहिगुरु से हमारी यही दुआ है कि आपका साजिद का प्यार का बंधन कभी ना टूटे। आप हमेशा अपनी फैमिली में खुश रहें। आगे से कभी भी कभी कुछ भी हो जाए आपने ऐसे स्ट्रेस्ड नहीं होना है। जब स्ट्रेस्ड हो ऐसे मेरे जैसे गाने गा लिया करो, एक मिनट में मूड ना बिल्कुल ठीक हो जाता है। कभी-कभी गानों के साथ रो भी लो और उससे अपना जो दुख है वो बाहर निकल आता है और सब कुछ ठीक हो जाता है। इन्हीं दुआओं के साथ आज आपसे सबसे इजाज़त चाहती हूँ और इंतज़ार करूँगी कल का sitara ke vlogs का। बहुत बहुत शुक्रिया मेरे दोस्तों। अल्लाह हाफिज़, नमस्ते, सत श्री अकाल। अपना ख्याल रखिएगा।